दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को कैसे इंस्टॉल करें। सबसे पहले हम चेक करते हैं हमारे PC में पहले से पड़ा तो नहीं है, नहीं है, तो यहाँ पर कोई वर्ड नाम का भी नहीं है। चलिए हम पहले Download करते हैं इसको। Download करने के लिए हम कोई ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और ब्राउज़र में सर्च करेंगे सबसे पहले Office customize tool. Office customize tool search करने के बाद पहला लिंक आया जो, इस पर क्लिक कर देंगे। आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, 32 बिट है या फिर 64 बिट है, जो विंडोज़ लोड है आपके पास वैसा ही आपने इंस्टॉल करना है। मेरे पास 64 बिट है, तो इसको चेक करने के लिए हम लोग एक बार अपने कंप्यूटर में लिखेंगे अबाउट। ये देखिए विंडोज़ 10 प्रो है इंस्टॉल्ड और ये कितने बिट की है यहाँ लिखा हुआ है सारा। चलिए हम इसको क्लोज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो हमने 64 बिट सेलेक्ट कर लिया। ऑफिस सूट कौन सा लेना है, आपने लेना है Office LTSC, ये वाला वॉल्यूम लाइसेंस। ये डेवलपर मोड पे चलता है। अगर कोई और आइटम सेलेक्ट करनी है तो आप कर सकते हो, मेरे को इतना ही चाहिए और कुछ नहीं करना। जो जो कंपोनेंट आपको इंस्टॉल करना है वो टिक कर लो। लैंग्वेज में हम सेलेक्ट करेंगे इंग्लिश। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद कोई एडिशनल लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर नहीं करना तो नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद मैं इसको हटा देता हूँ। अगर ऑफिस पहले से इंस्टॉल है ये उसको डी इंस्टॉल कर देगा। उसके बाद नेक्स्ट, फिर से नेक्स्ट, फिर एक बार नेक्स्ट। ये हमारे कंपोनेंट जो भी सिलेक्टेड है। उसके बाद फिनिश। फिनिश करने के बाद इसको एक्सपोर्ट करना है। एक्सपोर्ट करने के बाद इसका फॉर्मेट पूछ रहा है, हमने करना है XML। Okay, licence टिक कर दो। फाइल का नाम रखना है, कॉन्फ़िगरेशन सेम ऐसे ही रहने देते हैं। उसके बाद एक्सपोर्ट। अब इसको कर लेना है सेव। सेव करने के लिए मैं डाउनलोड में एक नया फोल्डर बना लेता हूँ, इसका नाम दे देता हूँ ऑफिस 2021। सेव कर देते हैं। यहाँ कीप पे क्लिक करना है। एक काम हो गया हमारा। दूसरे स्टेप में हमने फिर से सर्च करना है ऑफिस डिप्लॉयमेंट टूल। ये सर्च करने के बाद पहला लिंक क्लिक कर लो। जब आपकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल बन चुकी है उसके बाद डाउनलोड लिंक अपने आप आ जाएगा, यहाँ क्लिक कर दो। अब इसे सेव कर लो, सेम पाथ पे ही सेम कर देते हैं। अब दोनों फाइल हमारे पास आ चुकी है। ब्राउज़र क्लोज कर दो। अब डाउनलोड का फोल्डर ओपन कर लो। अब क्या है, इसी फोल्डर को इसको हम डबल क्लिक करेंगे तो येस कर देंगे, क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू करेंगे। तो ये एक्सट्रैक्ट करने के लिए पाथ पूछ रहा है, सेम एड्रेस सेम पाथ दे देंगे हम डाउनलोड वाला। ओके, ये सारी फाइलें आ चुकी है। अब हमारा इंस्टॉलेशन रेडी है। इंस्टॉल करने के लिए हम इसी पाथ के एड्रेस बार में जाएंगे, यहाँ लिखेंगे CMD। मैंने यहाँ CMD इसीलिए लिखा था जो इसी पाथ में हम पहुँच गए। अब यहाँ एक कमांड लिखना है हमने इंस्टॉल करने के लिए।
ये कमांड मैंने पहले से कॉपी कर रखा है, यहाँ मैं पेस्ट कर देता हूँ और एंटर करते ही सेटअप चल पड़ेगा। अब इसको क्लोज़ कर दें। हमारा सेटअप चालू हो चुका है। आपके इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है ये कितना टाइम लेगा। अभी हम वीडियो को पॉज कर देते हैं, पूरा सेटअप होने के बाद चालू कर लेंगे। तो ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गई है। चलिए हम चेक करते हैं। हमने सर्च किया एक्सेल, ये स्टार्ट हो गया है। अब इसको जैसे मर्जी हम चलाएं। हम कोई और एप्लीकेशन चेक करते हैं। कोई और एप्लीकेशन चेक करने के लिए हम वर्ड में टाइप कर लेते हैं, ये भी चल रहा है। कोई और एप्लीकेशन, सभी एप्लीकेशन चल रहे हैं। चलो दोस्तों हम इसको क्लोज़ करते हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपको और भी वीडियो मिलती रहेगी।